Agripada पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार किया है जो Byculla के Y-Bridge के पास एक व्यक्ति को रोकने के उद्देश्य से उसे लूटने की कोशिश करते हुए और बाद में उसे Jai Shree Ram का नारा लगाने के दौरान मारपीट की। पुलिस ने बताया कि आरोपी ने मंगलवार रात को नशे में धुत रहते हुए योजना बनाई थी और बाद में एक नाबालिग लड़की के साथ अश्लील व्यवहार भी किया। उन्हें भारतीय दंड संहिता और बाल अपराधों से बचाने के लिए अधिनियम के तहत हमला और लूट के लिए बुक किया गया है। तीनों पहले एक टेम्पो चालक को निशाना बनाते हैं, उसका मोबाइल फोन जब्त कर लेते हैं और उसे Jai Shree Ram का नारा लगाने के लिए मजबूर करते हुए उसके साथ मारपीट करते हैं। इसके बाद समूह Byculla में Y-Bridge पर चला गया, जहां उन्होंने पैसे की मांग करते हुए एक दाढ़ी वाले राहगीर को पकड़ लिया। नकदी न मिलने पर पीड़ित के साथ मारपीट की गई और धार्मिक नारा लगाने के लिए मजबूर किया गया। थोड़ी देर बाद उन्होंने एक युवती को अपनी बेटी के साथ गुजरते देखा। उन्होंने उससे पैसे मांगे और नाबालिग लड़की के साथ बदसलूकी की। Agripada पुलिस के एक अधिकारी ने कहा कि पीड़ितों द्वारा दर्ज कराई गई शिकायतों पर आरोपियों को हिरासत में लिया गया है। पूछताछ में घटनाओं की पुष्टि होते ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान अनुज मयेकर, उमेश परब और रतिक राठौड़ के रूप में हुई है। एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि ये सभी बेरोजगार हैं। उन्हें अदालत में पेश किया गया और तीन दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया।